अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए यो और जान बदमाशी मत करो आज हमाई शादी को पाथ साल हो पूरे तुमारी अदट करने की आदत अभी तक नहींगी तुम तुम्से अदने की आदत तो आफरी सांस तक नहीं जाएगी हम कर दो किसका फोन है किसी का भी पर गारी चला टे टाइम पोन अठाना अलाउड नहीं है अरे इसलिवा पैस तुम्हें देढूंगा थिक का जल्ली दो हलो तिद्दान? क्या हो तिद्दान? फ्लोट रहा हो गाडी? तिद्दान? तिद्दान! तिद्दान सब्सक्राइब गोगरो! प्रश्प्रेवरो! खिद्दान सब्सक्राइब खर्याया दोंगेशारी ने… तिद्दान सब्सक्राइब तित्क्राइब लगे थे हो में शेक्टाइब थे हो.. इस ने शिराब नहीं हुई रकी। सभजी मैं नसे में तो कभी भी गाड़ी नहीं चला ता हूँ और जहां तुछ तर्फ का सवाल है। इसमें हमारी को ही गलती नहीं शॉप खुए कि यह जो की महुत हो चुकी है कि ऐसे वह यह सब आप zie मैं तो सिधा सिधा रस्ते में जा रहा था पता नहीं ये कषर गहां से तीजी से आई और सिधा ट्रक से टक्रागई जिहां सर्, यहां सर्, यह आदमी सच कह रहा है, पैने भी देखा था, जिस तेजी से यह कार जाकर ट्रेक्से टक्राए उसे देखकर ऐसा लग रहा था, यह आदमी आत्मातिया करना चाहता हूं सर्, अनिकल, सर्, गाड़ी रिया के नाम पे, वह यह वरच जिसकी एक्सिड़न में मौत हो चुकी है, पुर्स आदमी का पर्स मिले, कोई आइडी बगएर है, सर्, आइडी पर्स तो नहीं मिला है, सर्, यह खून मिला है, लेकिन पुरी तरीके से डेमेज हो चुका है, मोबा सब्सक्राइल कंपनी सिसके डेटेल्स निकाला, और इस रिया के गरचा, इनके गरवालों को एंफाम करो, यह इंसानी दिमाग है, हमारे शरीर का सबसे एहम इससा, हम अपनी रोजमर्रा की बातें, अच्छी बुरी कड़वी यादें, अपने इस दिमाग में जमा कर लेते समोहन के बारे में तो आप सबी लोग अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन आज मैं आप लोगों को एक अलग समोहन के बारे में बताने जा रहा हूँ अलग तरह का समोहन? डॉक्टर अनिता, अगर मैं कहूँ कि मैं आपको आपकी आने वाली पूरी जिन्दगी के लिए समोहित कर दूँ और अगर आपको पता भी ना चले, तो फिर मगर ये तो बिल्कुल नामुम्किन सी बात है इस नामुम्किन को मुम्किन बनाने के लिए, आज मैं यहाँ, आप लोहों के बीश मोजूद हूँ चलिए, एक मिनट के लिए ये मान भी लेते हैं, कि आप ऐसा कर सकते हैं लेकिन ये समोहन कभी न कभी तो टूटेगा जी हाँ, टूटेगा मेरे पास तरीका है उसे फिर से शुरू करने का जैसे ही आप समोहन से बहर आएंगी, आपका दिमाग रिवाइंड होकर वापस उसी जगा पर पहुच जाएगा जहां वो समोहित होने से पहले था मतलब समोहित होने के बात का हमें कुछ भी याद नी रहेगा जी नहीं और आप सभी लोग इसका असर देखना चाहेंगे जी सर पर आप समोहित करेंगे किसे यहाँ पर तो कोई सब्जेक भी नहीं है आप लोग है न मेरे सब्जेक्ट अगर मैं आप जेसे काबल डॉक्टर्स को एक साथ समोहित कर लेता हूँ तो फिर शक्की कोई गुंजाईशी नहीं कि मेरे समोहन का तरीका काम करेगा या नहीं ठीक है डॉक्टर दिंकर आम सब लोग तई आरें तो शुरू करते हैं यह कैमरा आप लोगग की हर उस हरकत को रिकार्ड करेगा जो सम्मोहन के दोरान मैं आप लोगों से करवाँगा क्योंकि सम्मोहन सर्द बहार आने के बाद आप लोगों को कुछ भी आद नहीं रहेगा आप सब को एक साथ ही सब मोईद करने वाले हैं जी हाँ, ये भी एक नई प्रिग्रती है सम्मोन की दुनिया में, मैं आप लोगों के दिमाग को रोश्णी और आवाज से अपने काबू में कर लूँगा इन करनों को गोर से देखिए बस यही एक रोश्णी है जिसे आप सब देख सकते हैं और बस मेरी ही आवाज है जिसे आप सुन सकते हैं इस रोश्णी और मेरी आवाज के अलावा इस रश्टी में कुछ और नहीं है इन करनों को गोर से देखिए देखिए गोर से आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ मेरी ही आवाज सुनाई दे रही हैं अब आप सब लोग सम्मोहित हो गए हैं आप सभी लोगों का दिमाग मेरे काभू में हैं आप सभी वही करेंगे जो मैं काउंगा जो मैं चाहूंगा यह क्या है तीन गज गए दो यह लेक्चर खताम होना था अंदर दे कुछ अवाज भी नहीं आ रही है दिवाजा कोल के देखी नई डॉक्टर दिन के नाराज हो जाएंगे ने नी कुछ नहीं होगा चुरो देखते हैं डॉक्टर दिन करका कोई अजय कर देखते हैं पांटेन पैंट से खुन कर दिया है यह जो खुने भी क्या क्या तरीका निगालते हैं डॉक्साब खुन करने के अभजी अबर पैंट से सीधा ऐसे भार किया जाएगा तो आदी तो पक्का मर जाएगा बस के देखो अबर सब दरा इंड़ों को अच्छी से चेक कर लीजिए यह लोग वाकई में सम्मुहीत हैं यह फिर सम्मुहन का ट्रामा कर रहे हैं मैं चेक करता हूँ तर इंड़ों को कहना है के कॉपरेंस के दोरान ना ही कोई अंदर आया ना ही कोई बार गया कॉपरेंस के शुरू होने का टाइम क्या था? 11 बज़े, सर और यह दो बज़े तक खतम होने बाली थी हाँ, सर, लेकिन तीन वे जा कोई बाहर नियाया तो हम लगोज ने दरुजा खोल कर देगा तो डॉकटर दिंगर की लास पड़ी जी से, सिर मतलब ग्यारा बजे से तीन बजे के बीच आप लोग इस दरुजा के बाहर ही खड़े थे जी बाहर ही खड़े थे हां सर बिल्कुल इले नहीं जी सिर जर इसका मतलब खूनी कोई बहार का नहीं, बलके अंदर का अदमी है अभी जीद क्या बाता चलो डॉक्सर अभी जीद, जब यहाँ देखो, यह इसकी आख की पुथली पे, यह काले काले निशान पे देखो गोर से, कुछ फर्त नजर आ रहा है यह थोरा बड़ा दिख रहे है एक्जाटली और इसा तभी होता है जब इंसान सम्मोहित होता है मतलब एक सम्मोहित आदमी ने खून कर गया सर्थ सर्थ खूनी इस सिर्फ सम्मोहित होने की आट्टिंग कर रहा है के लिगे, कैमरे का केबल कटा हुआ है जलदी से जल्दी इंदिजाम कीज़ जैसे यह लोग सम्मोहित रहे तो इंकी जान का खत्र है इन्हें उ्म्मोहित हो शकता है यह कूमा में जा सकते है कुछ भी हो सकता है ठीक है जल्दी से जल्दी इंतिजाम कीजिए जैसे यह लोग समॉन से बाहर आएंगे वो खोनी भी सामने हो जाएगा देखे ओफिसर्स खेलाल तो मुझे कोई तरीका नजर नहीं आ रहा है इन लोगों को समॉन से बाहर निगालने का तरीका नजर नहीं आ रहा है मतलब आप भी तो एक सैकोलोजिस्ट है हिपनोटिसम की अच्छी कासी जानकारी है आपको तो फिर ऐसा क्यों? सम्मोहित हुए लोगों को हिपनोटिसम से बाहर निकालना मुझे आथा लेकिन इन लोगों पे कुछ अलग किस्म का एक्सपेरिमेंट किया है इन लोगों पे कोई भी तरीका काम ही नहीं कर रहा है इसका मतलब है इन लोगों को सम्मोहन से भाहर लाने का आप कोई राता नहीं है दॉक्टर दिनकर ने अपनी आवाज और रोशनी से इन लोगों को हिपनोटाइस किया और सम्मोहन से बाहर निकालने के लिए इन दोनों चीजों की ज़रूरत होगी मुझे दॉक्टर दिनकर मर चुके है वह आपकी मदद के लिए वापस नहीं आ सकते जो भी कुछ करना है आपको ही करना है जी मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ मुझे थोड़ा वक्त दीजी सर, कोई फाइदा नहीं वा रहा है इन सब के हालत पिलकुई ज्यों कित्यों है जब तक यह लोग ठीक नहीं हो जाते हैं तो कैमरा यह एक ऐसा सुराग है हमारे पार जैसे पता चल सकता है कि वहाँ कॉन्फरेंस हौल में हुआ क्या था वो नहो अब जीद इस खून का राज उस कॉन्फरेंस लूम में ही है देखते हैं कॉन्फरेंस लूम का फुटेज देखते हैं रजयत फुटेज लेडी है यह सर इन किर्नों को गौर से देखिए गौर से देखिए इन किर्नों को रोशनी के सिवा आपको कुछ और नहीं दिखाए देगा बस यही एक रोशनी है जिसे आप देख सकते हैं और बस मेरी ही आवाज है जिसे आप सुन सकते हैं आप सभी लोग सम्मोहित हो गए हैं अब आप लोगों का दिमाग मेरे काबुम है मैं जो कहूंगा बस आप लोग वही करेंके कुछ आवाज सुनी तुम्हें केसी आवाज सर तर दुदुवारा प्ले करो, देख देखे हैं बस आप लोग वही करेंगे हाँ सर यह बिल्कुल फुटेज के आखरी में हाई यह एक सभी सर यहां सुने कि तुदुरंश कि अभिंट पंद पंद हुने की आवाज है लेकिन, सर उस कम्रे में तो एक ही दर्वाजा था और और मुरे कांव्ठरेंज के दौरान उन फुड़ाही नहीन वही तो जब दरवाजा खुलाईं नहीं तो फिर दर्वाजा बंद कैसे हुआ? इसे जैसे ही आवाज आई, ये डॉक्टर दिनकर उस तरफ बहुत ध्यान से देख रहे हैं देख तो रहा है एक तरफ, वगर कहां देख रहा है, किसी देख रहा है है, चक्कर क्या है? सर कहीं आवाज नगली तो नहीं? I mean, ये आवाज क्रियेट की गई हूँ, दर्वाजे की आवाज किसी ने प्ले की हो मॉबाइल पे या रेकॉर्डर पे है, वो सकता है, ये भी हो सकता है, कि वह जितने भी लोग मौजुद थे, उस सारे के सारे डॉक्टर दिनकर के सम्मोहन में नहीं थे, नहीं थे, डॉक्ट और उसी एक ने डॉक्टर दिनकर का कौन कर दिया, सम्मोहन की अवस्ता में, सर, शायद ये दर्वाजे की आवाज ट्रिगर हो, खून करने के लिए, एक्जाक्टली अभी जी, यही हुआ है, वहना कोई और तरीक आइंग नहीं है, डॉक्टर दिनकर को मारने का, सर, सर, सि यह सिदधान के फोन रेकर्ड़्स है는, उसने डॉक्टर दिनकर को एक महीने में 21 थार थाल फोन किये थे, एक महीने में 21 थाल थाल था है, तो इसका मतलब है अब अब जीए, सिदधान तो दिनकर, एक दुसरे को अच्छी तरह से जानते थे अाज शदधान भी डॉप्टतर दिनकर की तरहा एक साइकॉलोजिस्स था ओहुण सिदधान और दिनकर साइकॉलोजिस्स थे कही ऐसा थो नहीं कि सिदधानकी मौत आत्मा थे ही ही नहीं अब जिद्धान को आखरी बार एक्सिडन्ट से पहले विडिका था चुझा लिए 08 साउनिमे एव किसी के जाने हम किंभी किंभटार। किमी? यह किमी को नहीं? सार, यह किमी तो सिद्धान के बीवे की छोटी बहन है. ओ, सिद्धान के बीवे की छोटी बहन, किमी? इस किमी से मिलना पड़ेगा, मिलना पड़ेगा इस किमी से, जरूर कुछ न कुछ तोपता अच्छा लिए जाएगा. मुझे लगा अपसे मिलने आ रहे हैं, आपको डर ने लग रहा है? डर क्यों लगेगा? मैंने कोई गुना थोड़ी ना किया है गुना किया है या नहीं? यह तो हम पता लगागे लिए अलो के में वैसे काफी जल्दी काम पर वापस आ गई है अपनी बहन और जीजा के जाने का जादा शोक महीं मनाया पर शोक मनाने से वो लोग वापस तो नहीं आ जाएंगे ना मुझे लगा अगर काम करती रहूंगी तो इस दुख से मन भटक जाएगा पर मुझे एक ची समझ नहीं आरी आप C.I.D. वाले एक रोड अक्सिडेंट को मर्डर का नाम कैसे ते सकते है क्यूंकि वो कोई मामुली रोड अक्सिडेंट नहीं था सिद्धात ने जान बूज कर अपनी गाड़ी उस च्रक में पढ़ाई थी क्या जीजो ने खुदखुशी की थी आप खुदखुशी की या खुदखुशी करने पर मजबूर हुए यह तो हमें तब पता चलेगा जब आप हमें बताएंगे कि हाथसे से ठीक दो मिनट पहले आप उनसी फोन पर क्या बात कर रही थी ये क्या बोल रहे है आप मै चीजो से बात कर रही थी मेरी तो उनसे आखरी बार बात एक मेरा पहले हुई थी. किमी, क्या लगता है आपको? अब हमें कहानिया सुनाती रहेंगे, हम सुनते रहेंगे. सच सुनना है मुझे, सिर्फ और सिर्फ सच. मैं सच बोल रही हूँ. आप लग मेना यखीन क्यों नहीं करते? क्योंकि मोबाइल रेकॉर्द्स अभी जूट नहीं बोलते हैं. सिद्धान्त ने मरने से पहले आख्री बार तुम से बात की थी. यह कैसे हो सकता है? मैं तो यह भी भूल गई थी. उस दिन दीदी की शादी की सालगिरा है. मैंने कॉल नहीं किया उन्हें. क्या? recipientsकी थो मैंने कॉल किया? जी.. 9ुशे? ने जो भूबचै तो मनी मैं नहीं की थे बासे में आख्रीस ऩशंटरे की थे बात कर्सके हैं. हا पहले हैं. क्यों अए टम क्यूंत विश्छ मेर्पोर है? मेरे वैनेटे वैन में.. वर मेरी वैनिटी वैन में वाया के लावा किसी और को जाने की परमीशन ही नहीं है इस मया को बलाएए ए प्लीज मया को बला के लॉग किस माम आपने मचे बलाया? अच्छेस तारीक गुराथ 9 बजे जब किमी स्टेज पर शोक कर रही थी क्या आपने उनकी वैनिटी में जाकर उनकी मोबाइल से कोई फोन किया था? ने साँ, वो फोन मैंने नहीं किया था अगर तुम नहीं किया था तो फर किस नहीं किया था? वो मैम, उस्राथ प्रोड़क्शन वैनिटी इलेक्रिशन दादा प्रतीक, शेलेश कहां चली किया सबके सब? हरे कोई तो उलेक्रिशन को फेजो या पे तो तुमने मुझे ये बात पहले क्यो नहीं बताए मैम, मैं डर गई थी मुझे लगा आप मुझे को गुस्सा करेंगी इसलिए जरूर इसी आदमी का खिया था रही उसने किमी के मॉबाइल से सिध्धान को फोन करके सम्मोहित किया और मौत के मौमेट अकेल दिया उस आदमी के बारे में कुछ भी आद है तुम्हे कोई अजीब सी चीज जो तुमने देखी हो असर उसके जूते क्या था उसके जूते रहे कि अलग जूते थे उसके उसके अलग जूते थे लगा हुआ था सिल्वर लगा हुआ था ठीक है स्केच बनाओ दर्वाजे की अबाद से सम्मोहन पड़ सार इन सब को तो डॉक्टर दिंकर ने ध्वनी और रोशनी सम्मोहित किया था दर्वाजे की अबाद से नहीं हम जानते है पर मैसिव इतना कह रहा हुआ के शायद इन में से कोई एक कॉन्फेंस में आने से पहले ही सम्मोहित था और जिसने इसे सम्मोहित किया वो यह चाहता था कि उसका सब्जेक्ट डॉक्टर दिंकर का खून कर दे Oh My God इतनी बड़ी साजिश मगर सर अगर इन में से कोई पहले से ही सम्मोहित था तो डॉक्टर दिनकर को पता कैसी नहीं चला वो भी तो बहुत बढ़े दॉक्टर थे हिपनोटिजम के क्योंकि शायद दर्वाजे की आवाज ही वो ट्रिगर हो जो इन्हें सम्मोहन में डालती हो और फिर बाहर निकालती हो पुर सकता है सर्थ मतलब जब वो कॉण्फियंस में आया तब वो सम्मोहत नहीं था और सर जैसे उसने दर्वाजे की आवाज सुनी अपने फोन पे या कहीं और से वो फिर से सम्मोहत होगे और जब वो होश मेहा तो से याद आया कि वो यहां डॉक्टर दिनकर कुमार में आया था क्यों किसने किया है कैसा तरीका उस दर्वाजे की आवाज को हम एक बार फिर से चलाएंगे आवाज सुनके इन लोगों में से जो कोई भी होश में आता है कुनी भई है रेडि सर इन करनों को गौर से देखिए इन करनों को रोशनी के सिवा आपको कुछ और नहीं दिखाए देगा बस यही एक रोशनी है जिसे आप देख सकते हैं और बस मेरी ही आवाज है जिसे आप सुन सकते हैं आप सभी लोग सम्मोहित हो गए अब आप लोगों का दिमाग मेरे काबुम है मैं जो कहूंगा बस आप लोग वही करेंगे मैं यहां? दोक्टर आरफ मैं दो दोक्टर दिनकर के कॉन्फरेंस में थी ना? यह सब लोग कौन है? प्रिशिता तुम सम्मोहित थी और यह लोग सी आइडी से हैं सी आइडी? आईए पर दोक्टर दिनकर कहा है? उनका खून हो गया है खून? किस ने किया? तुमने वाट? यह क्या कह रहे आप? प्रिशिता जी क्या आपको कुछ भी याद ने कि उस कॉन्फरेंस रूम के बंद दरवाजे के बीचे क्या हुआ था? नए पर दोक्टर दिनकर का खून? मौत? ऐसा लगदा जैसे यह शब्द मैने पहले कभी सुना है वो इसलिए क्योंकि तुम कॉन्फरेंस में डॉक्टर दिनकर को मारने के लिए आए थी पहले से सम्मोई ठोके किस ते तुम्हें प्रोटाइस किया था? कौन है वो जो दिनकर को मारना चाहता था? मुझे नहीं पता कुछ नहीं पता ऐसा कैसे हो सकता है होई मेरी जिन के इस तरह बर्बाद नहीं कर सकता देखो प्रिशीता घबरामत इस शर्यंत्र के पिछे जो कोई भी है तानून सजा उसी को देगा और अगर तुमने ये जान बुच के नहीं किया है तो तुम्हें कुछ भी नहीं होगा तुम बस अपने दिमाग पे जोर डालो और हमारी मदद करो मैं सच कह रहे हूं मुझे कुछ यार नहीं आ रहा ऐसा लग रहा है जैसे लंबी नीन से जागी और पीछे का सब धुन्दला धुन्दला सा लग रहा है ये तिंक पन ये तिंक पन को पैचानती हो ये पन तो डॉक्टर दिंकर के टेबल पर था और और शायद शायद मैंने उस दिनों से उठाया भी था पर क्यों उठाया था उने मारने के लिए ये है बॉत यार जो डॉक्टर दिंकर के गले में खुपा गया था ये मज से क्या हो गया मैं खूनी हूँ ये तुमसे किस ने करवाया है ये पता करने के लिए तुम्हें फिर से समोईत करना पड़ेगा नहीं नहीं मुझे तुम्हें उन्हीं होना रिशीता तुम्हें कुछ भी नहीं होगा हम तु सिर्थ खुणी तक पहुछना चातें बस नई आप किसी के मर्जी के बिनन उसे समोईट नहीं कर सकते यह गलत है अच्छा इसका मतलब है आप अपने मर्जी से समोईट हुई थी उसकुनी के आतो नहीं ऐसा नहीं है इसलिए इसलिए जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन है वो आदमी तो सम्मोहन का गलत फाइदा लोग उनका खून कर रहा है तर यह जिस किसी का भी काम है थोड़ा खिसका हुआ है तो साबित करना चाहता है कि सम्मोहन की कलाम हो बेस्ट है तब ही तो दिनकरो और सिदान जैसे साइकलोजिस को मार दिया उसने तर कुछ खतरनाक पक रहा है उसके दिमाग में अभी जी तो एक बार एक प्रिश्टा को याद आ जाए ना कि एक कलाकार है कौन फिर नहीं बचेगा है हमारे हाथ में थांक्यू थांक्यू सार सार जूतों का स्कैश्ट बंद कर रहा है अच्या यह है वो जूते बड़े खास किसम के है अगता है कस्टम मेर है हाँ सर यह कस्टम मेर ही होंगे ऐसे मेटल वाले जूते ओर देकर ही बनवाए जाते हैं तो बिल पता लगाओ कि यह जूते बनाए किसने और किस के लिए प्रिशीता तुम मुझे सुन सकती हो हाँ गुड अब मैं तुम से जो कुछ भी पूछूँगा तुम सच सच बताओगी ओकी ओके डॉक्टर प्रिशीता प्रिशीता अब तुम अपने दिमाग की गहराईयों में जाओ और मुझे बताओ की डॉक्टर सिद्धान और डॉक्टर टिंकर की आखरी मुलाकात तुम्हे याद है हाँ क्या दीख रही हो तु वो दोनों एक दूसरे से बातचित कर रहे हैं मैं रोज की तरह सुभा दस बज़े डॉक्टर दिंकर की क्लीनिक में पहुच गई हो डॉक्टर सिद्धान निकल जाना से फिर कभी तो बारा अपना चहरा मुझे मत दिखाना मैं तुम्हें छोड़ूगा नहीं दिंकर अगर हग दिया नहीं जाता तो उसे चीनना पड़ता है और मुझे मेरा हग चीनना आता है आउट आउट डॉक्टर दिंकर सिद्धान पे बहुत नाराज है उन्हें इतने गुस्से में मैंने पहले कभी नहीं देखा अब हम वक्त में थोड़ा आगे चलते हैं कॉन्फरेंस वाले दिन क्या हुआ था प्रिशीता दिंकर सर अपने लेक्चर की तयारी कर रहे है आज हमें वो कुछ नया और अनोखा दिखाएंगे मैं नोट्स बना रही हूँ और कॉरीडोर में डॉक्टर दिंकर के कुछ साथियों से बातचित कर रही हूँ ये क्या दर्वाजा बंध होने की आवाज आई है कोई मेरे मस्तिष्क को अपने वश में कर रहा है वो इनसान चाहता है कि मैं डॉक्टर दिंकर को रश्यता क्या कर रही है चलो कॉंफरेंस की लेट हो रहा है ये सर् अब मैं ठीक हूँ कॉंफरेंस में जा रही हूँ अब उस आवाज का मुझ पर कोई असर नहीं है ठीक है प्रिशिता अब तुम सो जाओ अब तुम्हें कोई भी आवाज सुनाई नहीं देगी हमारा अंदादा ठीक था किसेने प्रिशिता को सम्मोहित करके उससे डॉक्टर दिंकर का खून करवा है सर हो सकता यह काम सिद्धांत ने किया हो उसकी लड़ाई हुई थी ना डॉक्टर दिंकर से ने फेड़ी इस सिद्धांत को सम्मोहन का शिकार था इसकी वज़े से उसने आत्मत्य कर ली इस पूरे सरकस का विंग मास्टर को यह और ही है सर फिर तो शायद यह काम बाकी उन साइकलोजिस्ट का ही होगा जिन से पृषीता बातशित कर रहे थी तु ठीक हरिया पुरवी तो काम करो इस पृषीता का कॉल रेकॉर्ड चेक करो पता तो चले कौन-कौन बात कर रहा था इस पृषीता से कॉंफरेंस से पहले हैं सर अमने थारी तो काने देखे तो कास्टम में जूते किस ने बनाया है वो अभी तब पता ही नहीं चल पा रहा है यह पता करते हैं देखकर क्या पता है क्या पता सकते हैं कि इस तरह के जूते आपके यह बनते हैं अने यह आप बिलकुर ठीक जगा पर आयां सर इसे जूते हमारी दुकान में ही बनते हैं अच्छा वैसे यह जूते कुछ अलग तरह के ना क्योंकि ब्लैक लेदर के साथ साथ इसमें सिल्वर जेसी धात्यों का भी इस्तमाल हुआ है अच्छा आप यह बता सकते हैं कि पिसले एक महीने इस तरह के जूते आपने किने बनाए इचले मैंने ऐसे तीन जूडियों का ओडर था सिर्फ तीन जी फिर तो आप आसानी से बता पाएंगे कि यह तीन लोग कौन थे हां एक तो विरंदर नाम का कोई अनराई था जो इंडोनेशिया साया था और एक सोलह सत्रा साल का लड़का था और तीसरा हां इसरा कौन था अरे हां सर तीसरी तो कोई एक लड़की थी जो अपने मंगेतर के लिए ऐसे जुद्ध बनवाने आई थी लड़की जी क्या नाम था उस लड़की का यह रहा लड़की का यह है लड़की जिसने वह चूते वनवाए थे पिछले एक महने से हर रूस प्रिशीता का मूबायल यहां है साइकोलोजिकल सेंटर में आ रहा है वही थो और डॉक्टर दिंकर के साथ काम कर रहे थी पंद्रा किलोमेटर दूर यहां उसे आने की क्या सब्सक्राइब है इस्यूज में जी कहिए हम लोग सी आइडी से सी आइडी क्या बात है एक खून हुआ है किसका खून हुआ है डॉक्टर दिंकर का वो तो मश्रूह साइकोलोजिस्ट है अखबार में पढ़ा था मैंने उनके बारे में बहुत गलत हुआ ना उनके साथ इसका नाम प्रिशीता इसे जानती हैं हां यह तो कई बार यहां पे आई हैं क्या इसी ने खून किया है आप कि वॉलेंटियर थी और काफी सारे थेरेपिस्टे आके मिला करती थी किस किस से मिलती थी वो तो मुझसे बेदर तो हमारे चोड़े ही आपको बता सकते हैं वो रहे सारां सर्थ हां टैल में पूजा यह लोग सी आईडी से आये हैं और यह लोग प्रितीशा के बारे में कु सर्थ मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि इस केस की तहकीकाथ हमें फिर से कीमी के घर ले आएगी बहुत ही ओलजावा केस अश्रया दीरे दीरे कई रास कोलें अभी तो बहुत कुछ सामने आना बाकी है आप लो आएगे अंदर आएगे आजा फिर यहां पर कैसे क्या मात है किमी जी अबे देखकर आपको ज्यादा खुशी नहीं अरे नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है हमें आप से उन जूतों के बारे में इस्क्यूज बी यह फोन की घंटे बिल्कुल सही टाइम पर बढ़ी ने श्क्यूज नहीं हाँ सर जूतों के बारे में पूछते ही हलो हलो इसने अचानल गाड़ी के स्कुर्ष की बढ़ा दी स्यूज़ में? जब उस तरफ क्यों जा रही है? एकता उस फोन कॉल के ज़र यह इसे भी सम्मोहित कर दिया गया है यह गाड़ी इतनी देश क्यों बगार है अचानक है तर यह गाड़ी तो रोबोट की तरह चला रहा है तर कहीं इसे भी तो सम्मोहित नहीं कर दिया अचानक करो जाड़े भार उदर के स्टेरिंग के मारो और देखना के किसी सेवजे के भी जागे टक्राइबो अचानक गे भी जागे प्रत अचानक गार फारे उकस्ट तेन यु किप जी देशना के i जागे ओड़े घग किमी खोश मैं! किमी! किमी खोश मैं! किमी! किमी! श्यातम ठीको? हाँ सरब, मैं ठीको! यह जो कोई भी है जो लोगों को फोन कॉल के जारे सम्मोहित कर रहा है अब आमसे नहीं बचेगा सारांश इसके सार तो चोट लगी है सारांश चलो, इस वास्पिटिल लेके चलते हैं यह देखें, सर इस आद में ले फोन के ज़रे हिपनिटाइस की है, सारांश को ओ तो यह है इसे फजाने के लिए जाल भिछाना पड़ेगा मैं आगया हूँ शुपकर क्यों खड़े हो बाहर निकलो देखो अगर तुमने मुदे प्लैकमेल करना बन नहीं किया ना ने ने प्लीज हम लोग तो डर गए अब मैं तुमसे जो कुछ भी पूछूंगा तुम सच सच बताओगी करें आपकी गण गिर गे अड़े आपकी गन गिरगे करेंड़े आपकी आरा पड़े आपकड़ू कहां, बहुत लोगों को सम्मोहित कर लिया, अब CID का सम्मोहन भी देख लो हाँ, मैंने दॉक्टर दिन को रोड दॉक्टर से दांत की जान लिया है, क्यों, अपनी सम्मोहन का लगा गलत इस्तमाल करते शरम नहीं आई तुम्हें, उने शरम नहीं आई, मेरी जिंदगी बर की मेहनत को एक पल में चीनते हुए, कैसी मेहनत, मेरी रिसर्ट, सम्मोहन का व मेरी अपनी जिंदगी के कही साल दिये उस रिसर्ट को, वो रिसर्ट ही तो मेरी जिंदगी के अन्मोहल पुंजी थी, उन लोगों ने, मेरी मेहनत मुझसे चीनी, और मैने उनसे उनकी जिंदगी, इतना बड़ा धोखा, अपने दोस्त की सालों की मेहनत को तुम यू इसा, इज़त, सब कुछ मिलेगा, और इन तीन चीज़ों का आगे जा, तेरी दोस्ती खुर्बान की, मुझे नहीं पता था, कि मैने दोस्तों के भेश में, तो सांप पाल रखे हैं, तिंकर की जुनियर डॉक्टर प्रिशीता मुझसे भी ट्रेनिंग ले रही थी, क्योंक सकता हूँ, वो तिंकर उसे साथ चनमों में भी नहीं सिखा सकता, इसलिए मैंने प्रिशीता को ही अपना मुहरा बनाया, प्रिशीता, तुम्हें डॉक्टर तिंकर का खून करना है, प्रिशीता, और अब जो आवाज तुम्हें सुनाई देगी, उसके बाद, तुम अपने होश में आ जाओगी, और फिर दोबारा जब तुम्हें ये आवाज सुनाई देगी, तो तुम्हें याद आ जाएगा, कि तुम्हें डॉक्टर तिंकर का खून करना है, प्रिशीता, इन किरनों को महसूस करो, अब तुम्हें सिर्फ मेरी आवाज सुनाई देगी, अब हुमारा एक योदिष्य है, तुम्हें डॉक्टर तिंकर का खून करना है, प्रिशीता, तुम्हें डॉक्तर तिंकर को मार दीना है, प्रिशीता, समझ गई तुम्हें डॉक्तर तिंकर को मारूंगी, तुम्हें डॉक्तर तिंकर को मारूंगी, तुम्हें डॉक्तर तिंकर क फिर मैंने सिध्धान्थ को भी सम्होईत कर दिया सिध्धान्थ इस धुन को तुम अपने मस्तिष्प में कैद कर लो और फिर जब दोबारा तुम इस धुन को सुनोगे तुम अपनी जान ले लोगे ठीक है मैं अपनी जान ले लूँगा लेकिन किमी को क्यों मारना चाहते थे तुम तरहसल वो मेरा राज जान चुकी थी और वो मुझे जेल बिजवाना चाहती थी जेल तो तुम अब भी जाओगे डॉक्टर आ रहा हो लेकिन उसके पहले उन डॉक्टरों को सम्मोहन के जाल से बाहर निकालो जिने तुमने सम्मोहित कर रखा है तेखियो किसर अगर आप मुझे जेल लेके दाएंगे तो मैं उन लोगों को सम्मोहन के मायदाल से कभी बार नहीं निकालूँगा सोच लो डॉक्टर आरभ तुमारे पास आखरी मौका है दुनिया के सामने अपनी बात साबित करने का कि सम्मोहन की वो नई तकनीक तुमारी खो जाएं डॉक्टर दिनकर के नहीं ठीक आफिसर मैं अपने बतले के लिए उन निर्दोश लोगों की जान से नहीं कहलूँगा लेकिन बदले की आग में तुमने जुर्म का रास्ता अपनाया है डॉक्टर आरभ दो दो लोगों के खोन की हैं तुमने उसकी सजा तो तुम्हें भुगत नहीं पड़ेगी